सिद्ध कामना क्रिया क्या है? सिद्ध कामना क्रिया वो क्रिया है 15 मिनिट की जिसके माध्धम से आप 24 घंटे में कभी भी अपनी चेतनमन की चाह को और चेतनमन में पहुचा सकते कई मित्र कहते हैं कि संज्योनी क्रिया का भ्यास करने की कोशिश करता हूं कर नहीं पाता हूं छूट जाती बहुत संखेप में पहली चीज में यही कहना चाहूंगा कि आप यानि हर मनुष इस प्रतिवी पर अपने मन का गुलाम और जन्मों जन्मों से मन की गुलामी करते हुए हम आये हैं हम कभी अपने मालिक, अपने मास्टर नहीं बन सके we could never be our masters and even today we are not our masters we are slaves of our desires and all our desires are the manifestations of the faculties of our mind जिसे मन कहते है यानि मन तरह तरह के जारों में हमें उल्जा देता है और मैं आप से कहूं ये स्वभाविक है कि ध्यान में आपका मन नहीं लगता है क्यों? क्योंकि ध्यान का अर्थ है मन की मौत ध्यान का अर्थ है मन के जालों से मुक्त हो जाना ध्यान का अर्थ है मन का मालिक बन जाना तो जिसके तुम मालिक बनना चाहोगे वो आसानी से तुम्हें अपना मालिक बनना देगा, वो तो विरोध करेगा ही, वो तो आपको तरह-तरह से बढ़काएगा ही, वो तो तरह-तरह से बाधा पैदा करेगा ही, तो एक और मन बाधा पैदा करने की अपनी स्वभाविक आदत नहीं छोड़ेगा, लेकिन अगर आपको उस पर विजय पानी है तो आपको भी उतना ही संकल्प करना पड़ेगा कि ये बाधा करें लेकिन फिर भी मैं आधे घंटे के लिए संजीवनी क्रिया के नाम पर बैठूंगा वो बाधा करें, वो आपको डराएं वो चाटन करें, वो भ्रम पैदा करें आपको हटाएं लेकिन आप अपना संकल्प इतना जारी रखें कि मोटी मोटी बात मैं इतना ही कह सकता हूँ कि अपना समय एक पक्का कर ले और इस्थान पक्का कर ले और दूसरी बात कहना चाहता हूँ कि यथा संभो सोकर उठने के बाद जितना जल्दी से जल्दी इसको कर सकते हैं मैं नहीं कह रहा हूँ कि सोकर कब उठे लेकिन जब भी सोकर आप उठते हैं सबसे पहला काम आप संजीवनी क्रिया के लिए लखे तब आपको सफलता मिलने में सीगरता उपलब्द होगी दूसरी बात मैं आप से कहना चाहता हूँ कि मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूँगा मैं परम आनंद को पाकर ही रहूँगा इसका प्रगाड संकल्प आपके औचेतन मन में पैदा हो जाना चाहिए ये प्रगाड संकल्प आपके औचेतन मन में कैसे पैदा होगा सिर्फ रात को मैंने बताया जब आप सोने जाते हैं बिश्तर पर लेट गए हैं और जो आप पाना चाहते हैं भोतिक जगत की या जो भी आपकी आकांग्शा है पाने की उसको दोहराते दोहराते सोना है तो उसको दोहराते दोहराते एक संकल्प अंत में ये भी दोहराएं कि मैं ध्यार में प्रवेश करके रहूँगा मैं परम आनंद को प्राप्त करके रहूँगा कम से कम पाँच बार मन ही मन मन ही मन मन ही मन इसी संकल्ब को दोहराते हुए सो जाएं बहुत बड़ा चमतकार होगा धीरे धीरे एक ना एक दिन ये आपके ओचेतन मन को पकड़ लेगा और ओचेतन मन ने इस संकल्ब को पकड़ लिया आपके तो समझ लेना बाकी सारी चीजें तो इसके पीछे पीछे चली आएंगी परम आनंद को पारे का संकल्ब आपका पूरा होने लगा फिर बच्ता क्या है ये छोटी मोटी आक अंग्षा हैं तो अपने आप पुरी हो जाएंगी आपकी ये संकल्ब आपके ओचेतन मन में भर जाना चाहिए और ये प्रगाड संकल्ब भाव के साथ नीद में प्रवेश करें एक दिन पाएंगे कि चमतकार होने लगा है और शेतन मन अपने आप आपके इस काम को सरल बना देगा अब मैं तीसरी बात कहना चाहता हूँ जैसा मैं हमेशा आप से कहता हूँ कि भगवान से उन्हें ध्यान में प्रवेश करने की 112 विधियां दी और आज तक इस प्रतिवे पर उसके बाहर कोई विधि नहीं पैदा हुई लोगों ने उसी का घाल मिल करके तरह तरह की विधियां बना दी उसका कोई औचित नहीं है लेकिन खांटी सुद्ध विधियां 112 है और उन 112 विधियों में से एक एक विधि के प्रयोग से अभ्यास से बहुत गहनता से गुजरा हूँ अभ्यास करने के लिए ही नहीं उनका बायोलोजिकल साइंटिफिक एक्सप्रिमेंटेशन करने के हिसाब से और तब मैं बहुत गहरी छान बीन परिक्षंड के बाद इस निसकस पर पहुँचा कि 21 सदी के आदमी को हिर्दे के इंदृत विधि ही ध्यान के रूप में देना सरबादिक उप्योगी और सरबादिक प्रभावकारी होगा इसकी पीछे बहुत मात्पून करन जिन्होंने भी जाना है जिन्होंने भी पाया है जिन्होंने शरीर को भीतर से देखा है सुक्ष्व शरीर का और आत्मक का अनवो जिन्हें उप्लब्ध हुआ उन सारे लोगों के अनवो का सार है मेरे अपने व्यक्तिकत अनवो का सार है कि आप दो तलों पर जीते हैं मस्तिस का तल और हुर्दे का तल आज एक किसुई सदी का आदमी 99% बुद्धी के तल पर जीता है बुद्धी परधान हो गया है हर आदमी तो उसकी चेतना उसकी कांसेसनेस उसकी प्राण उर्जा 99% कहां केंद्रित रहती है बुद्धी में और ध्यान का सारा उद्धेस ये है कि अपनी प्राण उर्जा को आतमा पर केंद्रित करना है आतमा के संपर्क में ले जाना है जो व्यक्ति जितना अधिक आतमा के निकट होता है वो व्यक्ति उतना ही अधिक बुद्धिमान होता है वो व्यक्ति उतना ही अधिक जीवन में असाधारन सपलता प्राप्ट करता है वो व्यक्ति धीरे धीरे आत्मस्त होने की इस्तिति में पहुंचता है और परमानंद को उपलब्द होता है तो ध्यान का उद्धे से क्या है आत्मस्त होना आत्मा के निकट होना आत्मा में इस्थित होना बुद्धी का सीधे आत्मा से कोई संबंध नहीं है जिनों ने आपके बींग को भीतर से जाना सारे संबंधों का अनुबो मेरा अनुबो कहता है बुद्धी का आत्मा के साथ सी कोई संबंद नहीं है बुद्धी का हिर्दय से संबंद है हिर्दय एक और तो आपके आत्मा से जुड़ा हुआ है दूसरी और बुद्धी से जुड़ा हुआ है बुद्धी से सीधे आत्मा पर नहीं जा जा सकता है जो चेतना आपकी बुद्धी पर केंद्रित है उसको पहल बुद्धी से हिर्दे पर लाना पड़ेगा और जब बुद्धी से हिर्दे पर चेतना आ जाएगी तब स्वाभाविक रूप से आत्मा की तरफ सरक्णा उसके लिए साज, शरल और सुगम हो जाएगा तो ये जो चेतना 24 गंटे आपकी घूमती रहती है बुद्धी के हिर्दे का काम भी बुद्धी से ले रहे हैं बुद्धी से क्या नहीं कर रहे हैं यहां तक कि मनों पर ज्यानिक कहते हैं कि बुद्धी से ही 90% मेथुन का कार्ये कर रहा है 21 सबीक आदमी वह बहुत खतरनाग है वही हर तरह की विक्षिप्तता है हर तरह का पागल परने हर आधर का भीकार हरतरा की हिंसा उपद्रो अशांति तनाव इस्ट्रेस सबका कारौन है कि जो जिस इंद्रिय का काम है उससे करो कोई ज्यादर नुकसान की बात नहीं है लेकिन अगर कान का काम सुनने का है अगर दूद पीने के लिए दूद आप कान मि डालेंगे तो क्या परेडाम होगा आपका कान भी खराब होगा और उससे जो दूरी पिनस लाव होता हो भी नहीं मिलेगा तो अगर मस्तिस्क से मैθुन करेंगे तो एक तो मस्तिस्क खराब होगा और दूसरे मैθुन से जो Anybody कि मिलती है जो बिया लॉजिकल उसके benefits है उससे भी आप बंचित हो जाएगे उसका जो परम सुख है उससे भी बंचित हो जाएगे उसको जो रुपांदृत किया जा सकता है उससे भी बंचित हो जाएगे इसकी चर्चाबाद मैं करूँगा अभी आप इतना ही समझ ले कि बुद्धी से चेतना को हिर्दे पर लाना है और बुद्धी से चेतना को हिर्दे पर लाने के लिए कम से कम आधे घंटे तो चेतना को हिर्दे की ओर करिए फिर धीरे धीरे वो अपने आप हिर्दे केंदर थोने लगेगी अंदिम कारण जिसके करण मैंने इसे चुना है आपके लिए ये हिर्दय केंदर आपके सुक्षम शरीर का सबसे महत्फण आयाम है आपके समपूरन जीवन का केंदर ही हिर्दय की पहली धड़कन के साथ आप अस्तित्य। में आते हैं और अंत्म धड़कन के साथ आप संसार से विदा हो जाते हैं इस पहली धड़कन और अंतिम धड़कन के बीच में ही आपका सारा जीवन है इसलिए जो जीवन का केंद्र है हिरदे उस पर केंद्रत विधी को मैंने ध्यान विधी के रूप में 21 सदी के आदम के लिए चुना है सारी दुनिया के 21 सदी के आदम के लिए इस से ज़्यादा महत्पूर्ण उपयोगी और कोई दूसरे ध्यान की विधी नहीं है दूसरी बात बायोलोजिकल हिरदे से ही आपके सारे शरीर में रक्त कसंचार होता है और जब आप हिरदे पर ध्यान के इंदृत करते हैं तो ध्यान की विध्यान का सार है जिस पर भी आपका ध्यान जाता है जहां आपका ध्यान रहता है जिस पर आप ध्यान करते हैं वो स्वस्थ होता है ससक्त होता है और शक्तिशाली होता है जैसे बच्चे का ध्यान करेंगे, बच्चा स्वास्त होगा, सचत होगा, सक्ति-शाली होगा फूल-पॉधों का ध्यान करेंगे, उनमें अच्छे फूल निकलेंगे तो अगर हिर्दे पर आप कम से कम हर रोज आदे गंटे ध्यान के अंदरित करेंगे संजीव निक्रिया के माद्दिम से तो आपका हिर्दे जहां से संपुरूल सरीर में रक्त संचार होता है आपके जीवन का अधार है वह हिर्दे स्वस्त होगा, शशक्त होगा, शक्तिशाली होगा और वहां से संबंधित रक्त जो पूरे सरीर में संचरित होता है आपके हिर्दे और रक्त से संबंधित कोई भी बिमारी आपकी जिंदगी में कभी नहीं आजकती ध्यान ही उसका सबसे बड़ा उपचार कर देगा